मलेशिया जहाँ ज्यादा रिस्क, वहाँ ज्यादा पैसा अगर कोई अच्छा सौदा मिले, तो मैं छोड़ता नहीं मैं अपने आप से बहुत प्यार करता हूँ और उसके बाद गणेश भगवान से अब आप सोच रहे होंगे कि गणेश भगवान से ही क्योंकि मेरा नाम ही गणेश है एक और बात, मुझे अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट भी बहुत ज्यादा प्यारी है क्या बात है, बहुत चमक रहा है, नहीं ली है क्या? हाँ, नहीं ली है अरे तो दिखा, अरे वाँ, ये तो मेरा ब्रांड है पर साइज मेरी है साइज का क्या, वो तो कहीं भी फिट हो जाती है मुझे भी फिट होती है किसे मत देना फट जाएगी टीशिट मैंने खरी दिया यार मुझसे कितना प्यार करता है, अभी मेरे तारीफों के पूल बन देगा इसकी तो, ये कभी किसी के बारे में नहीं सोचता इससे बस अपना फाइदा दिखता है, दिमाग की हटा देता है कहा था ना बहुत मैं फोन करता हूँ बहुत बढ़िया शर्ट है यार किसकी उठाई बता जिसके भी उठाई हो, पहले बता तुछे क्या काम है अगर तू कुमार से कहे देगा तो मेरा भी कुछ जुगा देख की लग रहा था तू यही कहने वाला है ना ठंकी कहीं का ए कुमार हाई गनेश यह, अरे मुझे कुछ लोन चाहिए था अरे यार देने वाला फटीजर है, दो पसेंट कम करना वो साथ कह रहा था, मैरे पांच पर डन किया, वो भी तेरे लिए नहीं भाई माँ का ओपरेशन है, इसलिए आप लोग सही सोच रहे हैं मैं थोड़ा तेड़ा आदमी हूँ अगर आप मेरा तेड़ा बन देखना चाहते हैं, तो चलिए फ्लैश बेक में चलते हैं मतलब महिने भर का खर्चा, क्या बात है बचपन से अपनी बॉड़ी पर बहुत खर्चा किया है, आज वसून लेगा टाइम है वेटे एज़ए ज़ए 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 हैं मैं रकता है, चुर्णा, मैं वक्रिश के पहुति.. फोटे के पॉस्तिक घुऑमा पर उपहपने.. उवंचाट का पाड़ क्याम करने कि विटा विम्ो में 20 पॉस्पृज शेख सन्नाग था एधा विंपा पेा में 20 बदारे होग्स पैसा, पैसा, सिर्फ पैसा पैसो के लिए तू हार गया, देखकर अच्छा नहीं लगा, बाद गिल्टी फील हो रहा है गिल्टी फील करने की कोई जुरूत नहीं है इन्हीं पैसो के लिए मा ने पापा को मिस कर दिया और मैंने अपनी मा को, तो इन पैसो के लिए मैं हारने को भी तयार हूँ पहले पैसा, फिर दुनिया धरी मतलब तुम्हारा कोई भी नहीं है वापस पुछ तुम अनात हो क्या? जिसका रिष्ता इन से हूँ आनात नहीं होता हम हाई लूजर प्रवाँ आर्वाँ वा गदेश्ट अवाँ वा गदेश्ट आमार्ट वा गदेश्ट आमार्ट अल्दॉ जो रिवा सोला डिड़ साओी दो जो रिवा सोला डिड़ मांदर सर्फ पंसो के लिवारता लेकिन बाहर इजद मेरे लिए ज्यादा ज़रूरी है और दोनों मुझे प्यारे हैं सर जी दिवाली का बोनस एडवांस दे रहे हो क्या? क्यों? पैसे लेको शराब नुड़ानी है क्या? बोनस छोड़ो सैलरी भी नहीं दूगा जाओ चुपचप जाकर काम करो मैंने सब सुन लिया आप पैसे नहीं गिन पारे हो गया लायम मैं गिनता हूँ आप ही ना पैसे गिनने में कमाने से भी ज्यादा टेम लगाते हो तुम्हारे पिता जी भी इसी अंदाज में नोट गीना करते थे आपको पिता जी की बात करना ज़रूरी था क्या तुम्हारे जैसे जिम्मेदार इंसान को देखकर उनकी याद तो आही जाएगी ना देखी अंगल अगर वो अपनी जिम्मेदारी ज़रा भी समझते तो गाव समझना नहीं है अब यह बताइए मैं खुद पैसे लेलू याप मुझे दे रहे हैं अरे माई तुमसे बहस करना ही बेकार है पागल्पन है अब तुम दोनों बाप बेटों के लड़ाई में मैं क्यों पड़ूं यह लो तुम्हारा हिस्सा पैसों की पीछे पागल है क्या कि आशे जयार सुना वोग क्या कह रहा था अब बताऊं मैं क्या करूं वो तो तुम्हारे बारे में सुनना ही नहीं चाहता ना ही कुछ समझना चाहता है कि मामा जी गणेश के पिता जिन्दा है तो वो कहा है अरे उसे क्यों बुल रहे हैं उसी से क्यों नहीं पुछ लेता कि उसके पिता जी कहां है तो पागल कहीं का बेवकूर एक काम करने का दिखवा कर रहा है और एक खेल रहा है और इसे लड़कियों से फुरसदी नहीं है कभी नहीं सुद्रेंगे यह गनेश क्या हुआ तू यह चुपचा वीडियो रिकॉर्डिंग क्यों कर रहा है कॉन्फ्यूस्ड है या नॉलिज के लिए पूछ रहा है दोनों ही समझ ले अब टिंगू जब क्ल जंडे कौन निकालेगा अब जंडा भी मैं ही निकालों किया तो के तेरा बाप निकालेगा बाप पुलाने पर खर्चा बढ़ जाएगा यह शादी में मंत्री थीक्ते पड़ूगा है थीक्ते पड़ूगा अरे यह क्या है अब इडिया से है ना इस काड्द में सच में पावर हैं किया तभी तो इंडिया से आकर मलीषिया में बस गया बर और उसानीके कुछ सोरी सोरी मैं आपका फोन यूज़ कर सकती हूं वहां दूर तुम्हें टेलीफॉन दीख रहा है उसमें कॉइन डालो अपना डाल करो और बात करो इंजिया नहीं सोचकर हेल्प मांगी थी दो रुपे से ज्यादा नहीं काच करवा तो मैडम वह दो रुपे भी मुझे प्यार है विदेश में आकर पता नहीं नहीं क्या हो जाता है तेरे आत में दो और उसके आत में दस कुर्सी कान की नेचा बजाओंगा सही से काम कर गनेश को मैंने अइडिया दिया था और उसने डाट दिया तेरा आइडिया तुरी हाइट जासा होगा तुम मेरे हाइट से जलता क्यों है यह यह इसक्यूज में वह स्टाइम पना क्या है अब तक क्यों नहीं याया तो पता नहीं का भाज गया है अब आधा अब का अधा आधा अधालो अच्छे का राइट में लगाते हैं या लेट पे राइट लेट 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 फेस पे कंफर्म फिर काम चुरी कितना कनफी तर्वी लगता है इसकी अब तक शादी नीं पीए आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए आप मसूरी से मलेशिया तक आई हैं आपका किश्वर बस आता ही होगा लगता है ट्राफिक में फस गया है जब तक वो नहीं आ जाता है तब तक मैं हूँ ना यहाँ पर गनेश दे बुला रहे जा वो बुला रहा है कि तुम्हेरा पत्ता काट रहा है भाई ने जो बूला वो कर पत्ली गली से निकल यह क्या है पूरे हिसाब में कड़ मैंने सोचा दिमाग लगांगा तो यह ले आ गया तू बहुत फ्री है जो लड़की क की तरह सजी हुई है समझ में यहां यहां पर आई क्यों है लगता इसे किसे ने अच्छा चूना लगाया हुआ है एक बात बता तुझे उससे इतनी हमदर्दी क्यों है क्या मिलेगा तुझे पता हलो वह यहां अकेली है तुझे कैसे पता कि वह अकेली है पता कैसे पता उस तुनी पीड़ा अरे यार आज क्या प्रॉब्लम हो गई वीकेंड है ए नियम भूल गया है पूजिणीय गणेश जी अभी अब अपनी कसम खाते हैं अभी अनले जो गणेश जी अभी घंडे तक निभाएंगे वालो वीकेंड खराब मत करो आप जी बर के पिए पिए लोमें भी पीने दो आप जी पीने दो अलो मैं कब से कुवरा नंबर ट्राइ कर रहा था अरे ये तो तीसरी भी पी गया अबे मेरी जान मत खाँ अभी तो जाके पार्टी में आग लगेगी बेटा यूज़ ट्रेट एंवाच ठीक है मा का खाल रखना भाई ऑपरेशन सेक्सेस्फुल रहा मा को डिस्चाज कर दिया क्रडिट गोस्तो यू टाइम पे पैसे दिलवा दिया थैंक्स ये मा की लिए थैंक्स बोले कि कोई जूरूद नहीं है मा ठीक है ना बास आई मैं आपी यह जानकर भी मेरे पिताजी उसे देखने के लिए इसलिए मैं अपने पिताजी से नफरत करना हूँ है मैं अपनी मा को नहीं बचा पर तुने बचा लिया इसलिए तू बहुत लगी है को पांच परसेंट में मत देना को कुमार को मैं संबालूंगा चिंदा मत कर एंज्व यह विकेंड गाइज अरे सुनना गनेश भाई क्या है वाई विकेंड को फोल्टू मजा लेते हैं तुम भी साथ चलो ना भाई तुम भले ही मेरे साथ ना आओ पर हमें भी मत रोगो हम कुईन स्ट्रीट जाएंगे मैं किंग बनेंगे कम दो भी पढ़ेंगे कम हो जाएगा है थीजए रख कर आप अदा में नम्हेंतर हमें 10 थीज़ा हो दाए यहां तो सारी मिस्वाद है यह जो लड़किया है ना वो हमारे डाइब के लगए है यहाँ अपनी बात बन जाएगी हाई हाई कलर वाली मेरी ब्रेट वाली मेरी मुझे कोई भी चलिए अभे गड़ेश के तर गया? मुझे क्या पता वो भी अपने ले कोई ढूंड रहा होगा तो यहां क्या कर रही है? अभी एक्टिंग करना बंकर और बता यहां कैसे पहुंची तू अभी एक्टिंग क्यूंची तू इस दुनिया में कोई कमी नहीं है बेवक कुंभू की कोई भी किशोर का नाम लेगा तो गाड़ी में चली जाएगी पुरेदा का है? उसके नाम की अलावा मुझे कुछ नहीं पता है वो हिंदुस्तानिया और उपर से एक लड़की है यार यहां इनके लफड़ों में सीरियस नहीं होने का यहां सिर्फ नगाने का यह पाउप है पाउप पुन्य का फैसला करे वाला तू को अनेश जी यहाँ कि अधर बैट अरे फाइट करना है तो इधर आजा मुझे मद बागा मैंने पी रगी है चला आजा बैट मार ख़जब रख़ग ख़ब एगी है अरे इंगा बागा बगी है एक मैंदे रगाँ सच में गुदने वाली हो पानी घह रहा है लेकिन किश्वर आगया तो वो कभी नहीं आएगा तुम्हें इतना विश्वास कैसे है उसने मुझे धोका दिया इसलिए नहीं चीना हाइट कम है लेकिन बहुत भारी है यह फिर से आगे हैं वन टू थ्री फोर फाइए पूरे 25 है तोड़ा मुझके लिए लेकिन सम्हाद लूँगा अब तो ना मुम्कीन है मुझे लगता है प्लान भी काम करेगा है है हेलो टिंगू टिक दमनी कूल सलीम भाई के आदमियों से उलजने के तरी हिम्मत कैसे हुई आज मुझे सब समझ महा गया है अगर आजमी परत प्वेदा है तो सारी मुखे मुझे लिए गनेश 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 पता है क्या गनेश पेपर में तरफ पोटो चुपा है क्या लिखाया पढ़के सुनाएगा उझे पढ़ना नहीं आता तू पढ़ अगर एक बेसहारा लड़की को एक जाबाज में बचाया नाटन की बनकर गनेश न अरे इसी का नाम है एक मिनट रूप जोर से पड़ सबको सुनाई देना चाहिए लिखा है कि कल रात को गनेश नाम के एक लड़के ने आत्मात्या कर रहे ही लड़की को अपनी जान पर खेल कर बचाया अरे मज़ाग नहीं कर रहा हूं यहीं छपाया है खुद पढ़ ले एक मिट मुझे अभी कुछ-कुछ याद आ रहा है हमने कल किसी को पैसे दिये पूरा कैश 10 लाग किस लिए हमने भी वही पूछा था लेकिन तू नहीं माना और लड़की को यहां ले आया और रहा है हमने क्या गिया या अरे चोड़ों आना नहीं तुम लोगको अब लगती है तुम लोगको पता है मुझे ज्यादा चड़ती है दस लाख रुपए गवा दिये मैंने कहां से हैंगे इतने पैसे कौन है ये कौन है ये लड़की इशूर की लवर तेरी तो हट पैसा कौन देगा उसका बाप यह पागलों किया क्या पता नहीं है उसका बाप देखा हर समय यही होता आया है जब इश्जत पे बाद आती है तो हर कोई दुश्मनी भूल जाता है उसी इश्जत की खातिर तो यह उसे अपना दामाद बना रहे हैं अले सुनो हमारे मालिक इतना इश्जत दार इस गाव में कोई भी नहीं है सबच गया ना गुलाबी बेगम पेट सबस्क्राइब भी एसे ही बाद है बारो बारो नहीं थी ये शाती इसलिए वो अपने आशी के साथ भाग करें उसको ढूनने के लिए हम लोग फागरों की तरफ भटक रहे हैं चिल्ला क्यों रहा है ये बात सबको बताना चाहता है उसके भागने के बावजूद मैंने शादी नहीं रोकी ताकि इस घर की इजद मिड़ी में ना मिलें और इसलिए मैं इतने दिनों से खुश रहने का दिखावा कर रहा हूं कब तक दिखवा करेंगे कल या परसु थक शादी के मंड़प में तो दुलान चाहिए होगी वाएगी जरूर आएगी उसे आना ही होगा या तो इस घर से डोली उठेगी या फिर यहां से मेरा जनाज़ा उठेगा कि उड़ गई तुम कि चलो चलते हैं तुम इंडिया जा रही हो मैं तुम्हारे साथ जा रहा हूं कि अब दगता है फिर से कोई प्लानिंग कर रहा है हूं डबर तो 6959 यह तुम्हारे खर का नंबर है नो कोई जादू नहीं है इस बुक में लिखा था इसमें मां के बारे में कितना कुछ लिखा है पता है तुम्हारी मां को हाट डिका है मौत से जूज रही है वो क्या हुआ अभी भी अपने बारे में सूच रही हो तुम्हारे आत्मात्य के फैसले पर ही तुम्हारा प्यार खत्म हो गया है कि तुम्हारे जिंदा होने की बस अब एक ही वचा है वह है तुम्हारी मां को मिलना नहीं चोगी चलो क्या बात है गनेश भाई सूपब तू रोज ऐसा रहूंगा तो डूब जाओंगा पहले दसलाग गवाँ चुकाऊं अगर उससे कहता कि दसलाग वह सुन ले के लिए तुछे गाउं ले जा रहा हूं तो वह चलती क्या नहीं ना इसलिए मां का सेंटिमेंट जगा दिया संज तुम लोग भी अपना काम करो अब जाना कि इंटिया चानी से पहली एक बार मंदिर चले कि इसलिए चलो चलते हैं यह दुपटा किस लिए है स्कार्व किशोर का दिया हुआ पहला किफ्ट अच्छा किफ्ट क्याती हो यह तुम्हेरे प्यार की निशानी है और तुमने उसे वहां टांग दिया हो सकता है कि वह यहां आ जाए आया तो क्या मेरे स्कार्व से उसे पता चलेगा तुम्हें लगता इतने सारे कपड़ों में उसे ये कपड़ा दिख जाएगा सुरी में स्काफ दिख जाएगा अगर किशोर सच में मुझसे प्यार करता है तो वो इस मंदिर में जरूर आएगा और उसे मेरा स्काफ दिखेगा कोई है क्या यहां आया मैं हूँ बाई इस पंडाल को पीछे लगा दो पीछे दो लगा है तो फिर आगे लगा दो तुम किस लॉक हो मुझे पता है तो क्या सुन रहा है चला करें नमस्ते संदीजी कैसे है ठीक तो है यह क्या हुआ कुछ नहीं बस चोटा सा जख्म है आपको हस्पिटल लेकर चलता है बैड वेरी बैड नहीं कोई खास बात नहीं आई आए अंदर आए बैठिये कुछ खाने को ले आओ पागल अब इने क्या कहूं मुझे भी दुलहन को देखने किक्षा है कम से कम दुलहन के दर्शन तो करवा दो पहले कुछ खा तो लीजिए लक्ष्मी आती हूं आप ठीक तो है ना भाई साब लीजिए लीजिए यह आपके लिए दिधी सब उस तरफ रखा इस तरफ कुछ भी नह हां खुद तो बैठके खा रहें और मुझे अंदर जाने को कह रहें कोई इज़त ही नहीं है मेरी ची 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 लक्ष्मी कविता को बलां अरे अंदर होगी तब ना बुलाएंगे वो मंदिर गई है तो अपना मूँ बंद रखेंगा शीवा हां बहीं कविता को फोन करके करने को कह रहें किसके नंबर पर करेगा मोबाइल नंबर तो दसका होता है लेकिन इसने 11 दबाया बैड बेरी बैड कविता ये तुम्हारे ससुर्च जी नमस्त करो कैसी हो बेटी बहुत दगए हो चलो आपकी बेटी किसमत वाली है हमारे घर में वो राज करेगी अब हमें निकलना चाहिए हाँ ठीक है चलो को लिए अरे ये भाई साब कौन है दोस्ते क्या नहीं या लगता है कजिन ब्रदर होगा सही का न एक बात बताओ जिन लोग के पास गाड़िया होती है वो अपनी गाड़ी से मंदिर जाते हैं न ये टैक्सी से क्यों वापस है बैड है जी मेरी बैड है दीदी बाबी मा का है मा ठीक तो है ना ये ले जाकर सीता के घर पे दे दो ए अर्विन बोलना में फोन करती है मा सुरी मा मन से गलती हो गई मा आपको कुछ नहीं हुआ है तू तो यही चाहती थी कि हम मर जाए तुझे तो हमारी जिद की कोई फिक्र नहीं थी फिर बाबस क्यों आई है तू कि अब अब मेरी बात तो सुन अब चुड़ दो गया अगर लेड गया ना तो हमेशा के लिए तू लेड हो जाएगा तो तो यार नहीं है बहुत अब लग्ती है यार तेरा में रही घड़ा हे हमारे फिल और का बखाने लेकर आया हुं अब कौन सी भशा में समझाओ से मैं वापस ले आया हुं ढूरे प्रचे में कुल घुस्ता क्यों नहीं है तो नहीं सुने का तो सर फोड़ दूंगा रुख जाओ तुम लुक जाओ यहां से बात करेंगे मेरे भाई नहीं तुम पर हाथ उठाया इसके लिए माफी चाहता है जिस लड़की की दो दिन में शादी होने वालिया कर वो घर पर ना हो तो जाहिर है घुसा तो आएगा हाँ सभी बात है अगर तुम्हें एक मिनट भी देरी से आते हैं तो मैं कहीं का नहीं रहता तुमने जो मुझ पर एहसान किया है उसे मैं कभी नहीं उतार सकता आप चाहे तो उतार सकते हैं आपकी इज़त बचाने में मेरे पूरे दसलाग खर्च हुए हैं आप मुझे दे दीजिए मेरा एहसान उतर जाएगा दसलाग क्या पचास ले लो जब तक शादी नहीं हो जाती अब यह आपकी कैसी शर्त है मलेशिया में मुझे बहुत सारा काम है मुझे जाना होगा तुम हमारे खास महमान हो तुम्हारे रुखने से मुझे अच्छा लगे सर क्या है नहीं कोई बहाना नहीं है ए राजू साहब को कमरा दिखा दो इतना फोर्स कर रहे हैं पचास लाग दे रहे हैं ते रुखना ही पड़े हैं पैसे उसके मुँपर बार कर भगाई है रोक क्यूं रहे हैं दिमाग तो ठिकाने पर है संदी जी ने उसे कविता के साथ देखा है शादी होने तक उसका हमा कोई बाद नहीं हलो हलो मलेशिया लशल मशाव ब्रॉथ लाव। तुमने तो सब चुपा लिया है तो मैंने किसी को नहीं पताए आपको कैसे बता चली है अ遊戲 एक्सपीरियेंस, एक्सपीरियेंशम मेरे ते रैसाशा शातिर उन्हें ब्योद बना सकता है हमलें लेकिन इस ब करम्ह कौन है पूछेगा नहीं देख भाई काम की बात सुना है रोलेग्स घड़ी बनाने वाले एक पूछता नहीं है यहाज तू ज्यादा लगता है कि तू उसके साथ आया तो कोई और नहीं तूहीं उसका लबर है सर सर आप तो बिल्कुल कमाल हो सर आपसे एक रिक्वेस्ट है क्या है कि आप यह बत अंकल को बता देंगे प्लीज नहीं बता सकते भारी पड़ जाएंगे उन लोगों को अपनी इज़त बहुत प्यारी है मेरा रूम है फिर मेरी मंजल तुमारी मंजल यहां से स्ट्रेट जाओ कि यह क्या है हां ऐसे घूर क्यों रही है मेरी वज़े से तेरी लाइफ करब हुई है क्या बोल हेलो दस लाख रुपए खर्च की हैं तेरे उपर वही वसूलने के लिए तुझे यहां लाया हूँ जी ए एक बात तो है तेरी वज़े से मेरा फाइदा हुआ है उनको मैं पसंद आ गया इसलिए वो मुझे पचास नहीं दे रहे हैं वो इसलिए दे रहे है क्योंकि तुझे बचाया मैं सिर्फ अपनी बारे में सुचता हूँ क्योंकि मैं सेल्फिश हूँ चल पीचे जा ओके तेवर इतनी बैज़िती करके भी तुझे चैन नहीं मिला कि मैं अपने लिए नहीं कर रही मा आपकी इससत के लिए कर लिए आप हर पर मौट से जूच रही है ऐसा मुझे बता कर वो यहां लेकर आ गया मा अगर मैंने यह शादी कर ली तो सच में मेरी जिन्दकी बरबाद हो जाएगी मेरी जिन्दकी बरबाद हो कि आप ऐसा चाहती है जिनकी मा नहीं होती उनके साथ ऐसा होता है उनकी शादी उनक कि इज़त पर कोई आचाहेगी ठीक है तुझे लगता है यह एक रास्ता बचा है कोई बात नहीं बेटर है मैं ही सप्रीजिए माज़ अरे यार यार यह रंगोली क्यों बना रही है यह रंगोली नहीं मौडन आठ है अरे अंकल आपको पता नहीं यह लव सिंबल है लुद्ध निकलो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो भाईया जी जो रंगोली बनाय थी माने थूख दिया तो मोडनाठ बन गया बाहर से लगते हैं ससुर जी ने बहुत खर्चा किया है चलो अंदर देखते हैं ओए बैड भाईया मैं राइट हो ना बिल्कुल भाईया अगर मैं रॉंग भी हुआ थिर भी तू मुझे राइट ही बोलेगा मैं राइट हो ना दमाजी आये देखो दमाजी आये हैं अब कैसे हैं आप मेरे सब्सक्राइब आपने बुलाया किसी नहीं बुलाया आप आईए मापिता जी अच्छे हैं ना हाँ बिल्कुल अच्छे हैं और शादी के तैयारी जोरो शोरों से चल रही है मेरी शादी जो है मैं बस अभी आया ए वेरी बायट बोलो भीया सब्सक्राइब निकल लिये ऐसा तो नहीं क्योंकि कोई और भी सेटिंग है अब वह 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 अरो ये गुलाबी लगती है मीठी जले भी इसका हलो आई कान है ज़रा दुकान का पता लगा रहे सो सो रुपय इनाम में दूं हुआ है हुआ है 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 अब है यह तो दिखने में बहुत सुन्दार है या और मेरी सालियों को तो देख इसे लिए कहते हैं सालियादी घरवाजी इसका काम तू क्यूं कर रहा है वीडियो शुटिंग से आइडिया मिलता है ना हाउ सुनो भाई है लोट्री में गिफ्ट निकलता है ना येस ये वैसा ही है समझता नहीं है यार वाट अन आइडिया सर जी मैं एक घंटे से ट्राइ कर रहा हूँ मुझे तो सभी सेकेंड हैं गिफ्ट ही मिल रहा है यार तू पूरी बात समझता नहीं है ऐसा क्या है छोटे जो मैं नहीं समझ पाया जितने लोग लोट्री खरेते हैं सबको गिफ्ट मिलता है गया नहीं तो बस बैसे ही लेकिन हमें कोशिश करते रहना चाहिए वाट एन सर जी येस कैमरा माले जरब पोस्त दो जलता हो ससर जी खाना तो खाले ते उसकी जरुरत नहीं आना जाना तो लगा ही रहेगा वैसे ससर जी ये लड़का कौन है रिष्टेदार होगा ये वो बाहर रहता है किसी ने कभी देखा ने कहा धाना तुझे चलो नेरी लाज थे है भाई सुन मेरा नाम है धनराज सभी मुझे प्यार से राज बुलाते हैं अपने दोस्तों के लिए एक छोटी सी पार्टी रखी है तुम उस पार्टी में अगर कुछ वक्त के लिए भी आओगे तो मुझे बहुत खुशी होगी यू और मॉस्ट वेलकाम अरे मज़ा नहीं आए गया तुम कहां चले तुम्हारी वज़े से आज मेरी शादी हो रही है नहीं समझे क्या बैठो बताता हूं क्या है ना भाई लव मेरेज में हम अपनी लवर से शादी करते हैं और अरेंज मेरेज में दूसरी की लवर से शादी करते हैं है ना तुम मुस्कुरा रहे हो मैं ठीक से समझाता हूं ये अच्छा हुआ कि कविता मेलेशिया में तुम से मिली अगर अपने लवर किशोर से मिलती तो मेरा क्य तुम्हें कुछ नहीं होगा, कोई सवाल भी नहीं पूछेगा, और मेरा काम भी बन जाएगा, मेरी तु कोशिश है कि सारी संपत्ति मैं ही हडप लू, और तुम्हारे जरीए, सांपाउ सारा, और। उम्मीद करता हो, तुम मना नहीं करोगे, मेरे बच्चे तुम्हें चाचा, बोलेंगे, तुम चाचा होने का फ़र सदा करो, प्लीज प्लीज शोड़ेवी किया प्लीज प्लीज कर रहे हैं कि दूस्त्त बात वीरे में पैसा चाहिए ननाम चाहिए और फवर चाहिए उसके वावन लेकर आए एक सवाल मेरी खुशी के लिए जवाब दो या फिर कोई और छोल है कि यह अच्छा हुआ कि कविता मेलेशिया में तुम से मिली अगर अपने लवर केशोर से मिलती तो मेरा क्या होता कि एक एक समझ गया कल सुभाई में मलेशिया पॉच रहा है कांफर में वहां जाओंगा कविता तयार हो जाओ तुम्हारा पासपोर कहा है कि सुनो हम मलेशिया जारे हैं चलो कि तुम्हें नहीं चलना है कि शूर से नहीं मिलना चाहती है कि तुम्हारा विश्वा सही था कि शूर आ गया है मुझे मलेशिया से फोन है था जाओ कि कविता को यहां से ले जाओ तुम देखो, तुम्हारी जिंदगी यहां खराब हो जाएगी, जो मैं बिल्कुल नहीं चाहती हूँ उस आयाश गुंडे के साथ घुट घुट कर जिंदगी गुजारने से अच्छा है तुम चिस से प्यार करती हो, उसका साथ निभाव इसके साथ भागने में ही तुम्हारी भलाई है, इस घर के इज़ित की परवा तुम मत करो तुम यहां से नहीं गई तो मेरा मरा मुदेखो ली मैं आखरी बार पूछ रही हूँ, तुम चाह रही हो या नहीं यहां से भाग जाओ और चील आपनी जिंदगी या जिन है जोड़ी मालकी को लेकर कोई भागड़ाई मालिक वो शेहर वाला लड़का छोड़ी मालकी को लेकर भागड़ाई जाल गाड़ी निकाल मैं नहीं कहा था उस दिन अगर मेरी बात पान लेते तो आज गे नोबते ही आती देख लिया उसका असली रंग शादी सुबह है गाउं वाले जगे उससे पहले कविता को वापस लाओ जड़ी चलो ना एक मिनिट मैं तुम मुझे भागा कर ले जारी हो तुम इन रास्तों को नहीं चानते इस भूल भुलाया में कहीं खो जाओगे चुचब मेरे साथ चलो ना चलो मेरे बात तुम मेंसे कोई आवाज नहीं करेगा इशारे में बात होगी कोई गरबर ना हो ठीक है इस बाहर को ठंडी कहा लगती है बाई इसका भाई पतला है फिर भी ठंडी नहीं लगती सोचों क्यों अरे यह तो साब जी की लड़की है ना इतने रात को इस लड़के के साथ कहां जा रही है अरे यह लौट स्विकर तो यह पर खड़ा है इससे पता चला तो पूरे गाव को पता चल जाएगा शांत्रों अरे भाई वो लोग भाग रहे हैं कोई बास नहीं है तुम सब कहां जा रहे हो साब की लड़की उस लड़के के साथ भाग रही है क्या तू पागल तो नहीं ह हो गया कैसी बात कर रहा है सुबर सुबर सहर के लिए निकले वो लोग आगे जा रहे हैं और हम पीछे चल रहे हैं ओई साही क्या तो जाओ ना हां तो जा रहे हैं ना हमको बेवकुप समझ रहा है तो बात होने दो प्राप याओ प्राप में सर रहे है क्या क्या रहे हैं क्या हो गया भाई इतनी रात को कहां घूम रहे हो ऐसी कोई बात नहीं है चलो पर आलम कुछ नहीं कर सकते हैं वो तो हमारे बिचार है हाँ यहां तो रहा है क्या कर भाई चलते रहो कोई आडिया भाई यहां से सब लोग पर जाओ रामो काका रामो काका कौन है छोटी मान के आप आप तो एक हफ्ते में वापस आने वाली थी वो क्या है न मुझे लगा था मैं किशोर के साथ एक हफ्ते में वापस आ जाओंगी पर ऐसा हुआ नहीं उसने धोखा दे दिया तुम पाइट चला लेती हो ना कि अब कहा ने जा रहे हो यह तो मेरा सस्रान है निकलने के लिए धंदराज की जुरूत पड़ेगी भाइया वो जबारी भावी है न क्या हुआ फिर भाग गई क्या अरे तुम यहां कैसे आई यह तो आप से मिलने आये हैं आपकी शादी है ना तो मंदिर में पूजा करवा कविता ने मन्नत मांगी है हां ऐसा है क्या मंदिर कहा है आपके तो निकल पड़ी पता ने क्यूं यह तो कुछ गडबर लग रहा है मन्हूस गाड़ी निकल अरे वो देखिए नामादगी का साहरा लेकर भागने की कोशिश कर रहा है एक बात पूछो ऐसा क्यों है कि तुम हमेशा बेवकुफ बन जाते हो तुम्हें एक राज की बात बताओं यह तुम्हारी मदद से मुझे भगाने वाला है ऐसा नहीं होगा विशास नहीं हो रहा जड़ा पीछे देखो अरे बागो चल्दी बागो चलो अब मुझे बच्छाओ क्या रे तुम्हे दोखा देकर इसे भगा रहा है एक सोर्दार पंच तो अरे यह क्या उसने दामादी को नीचे किरा दिया कि शोर था पहले और वो गनेश के साथ है चे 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 क्या ध्या है क्या क्या यह है थि्टर्ल हुर्श थाक प्या क्या झाल झाल वाल झाल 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 झाल.. तो गड़े शुरू सेल मत मानो यह तो ठाकुर साब की बेटी है ना तुम पागल हो दंद्रा से पंगा क्यों लिया तुम्हें पता है उसने मिन सब क्या किया था इसलिए मैं अच्छी तरह से सबक सीखाना चाहती थी तुम दिखने में जितनी सीधी हो उतनी टेड़ी भी हो जो भी हो लेकिन मैं तुम्हारी तरह बिल्कुल भी सेल्फिश नहीं हूँ फ्रेंड्स वो आई तो किसी को नहीं पता चला लेकिन कई तो डिंडोरा पीटके है कि एक पल में इससे इतने नाजों से पाला उसमें मुझे कहीं भू दिखाने लाइक नहीं छोड़ा इज़त उतार दी चाहिए उसने हमारे घर की इज़त को मिट्टी में बिला दिया है जी करता हूं से जान से मार दूं कि मार दे दोनों को मार दे अभी जाओ किशोर अभी तक नहीं आया वो हमसे यहीं मिलने वाला था ना हलो गनेश कहां खो गये हो तुमने उसे बताया था ना मैं उसका इंतिजार कर रही हूं सौरी गविदा मैंने फिर से तुमसे जूट बोला किशोर नहीं आया तुम्हारे लिए धनराज मुझे सही नहीं लगा इससे तो अच्छा है कि तुम किशोर का ही इंतिजार करो और इसलिए मैं तुम्हें जूट बोलकर यहां आया हूं गट अब मेरा दिल हलका हुग पर तुम्हारा जूट मुझे पसंद आया मैंने कहा था न तुमसे किशोर यहां जरूर आएगा वो आया था जरा उस तरब देखो उसे की तरह मैंने भी उसे रिटर्म में एक स्कार्फ दिया था मुझे पता चले कि वो यहां आया था इसलिए उसने वही स्कार्फ यहां बांधा है हमदनों की सोच कितनी मिलती है लगता है बारिश आने वाली है चलाओ अब और सौड़ी गनेश मेरी वज़े से तुम्हारे लाइस बहुत डिस्टर्ब हो गई लेकिन तुम नहीं होते तो मैं किशोर से कभी नहीं मिल पाती उसके लिए ठैंक्स किशोर को पता चलेगा कि तुम मेरे साथ रहती हो तो उससे बुरा लगेगा किशोर जब तक नहीं आता तुम सपना के साथ रहो सपना यह कभीता है हाई गुद नाइट गुद नाइट सपना तुम दर इसका ख्याल रखना है मैंका सुमा मिलता हूँ बाइ गुद नाइट गनेश तुम भीव चलोगे अधा बहुत तुम अधा भाया भाया प्लीज भाया प्लीज है भाया अधा जड़ा आपने हालत दे क्या जूरुत है उनसे उलजने के चल चल जदीकर भागने तो वो लोग छोड़ेंगे नहीं वह जदे का अधा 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 वह लुवल इस वह कर दे इंग झाल! कुछ नी होगा दूजा यह चाता सम्मल कार। भाईया अपने मुझे बड़ी मुसीबत से बचा लिया कोई बात नहीं थैंक यू बेर चलता है यार मैं अगर आज नशे में नहीं होता तो बेटा तू ऊपर पहुंच गया होता है तो पागल तो नहीं है ना अरे पैसे देकर उनसे पीछा छुड़ा लेना चाहिए था भाई जान है तो जहान है करिक भाईया एक नटू किया है यह क्या कर रहा है छुट्टे किंद रहा है मेरी देख मेरी दोस्ती बिकाओ नहीं है यार चल वालेट दें तेरा नाम किया है यह शूर यह मेरी गर्फ्रेंड है कविता सिंग क्या नाम मुला कविता सेंग क्यों गहिए क्या आप इसे जानते हैं कि यहां सब बेवडे पड़े हुए चलोड़ ब्या अरे उठना है क्या हुआ सुभा सुभा चड़ाई यह क्या तुम्हारी कही बात अब तक गले नहीं उतरिये तो इसे चड़ाकर रखी है तो ने उससे जूट कियो बोला मैंने किसी को जूट नहीं बोला सिर्फ सच को छु कविता का लवर है तो उसे तो बताना पड़ेगा अरे जो लड़का कविता को मलीशिया में बुला कर खुद भाग गया वो उसका लवर कैसे हो सकते है वो तो सेलफिश है अब अगर तेरी गर्फरेंट तुझे चोड़कर चली जाएगी तो तुझे क्या करेगा उसे वापस तीन मेहने पहले मैंने तुझे टीशिट ली थी तुझे वापस दी नहीं न तो फिर वो उससे प्यार करती है उसे मिल जाएगी तुझे क्या प्राब्लम है क्या बोला तुने एक बार फिर बोल वो उससे प्यार करती है उससे मिल जाएगी तुझे क्या प्राब्लम है अरे मुझे तब रियलाइज हुआ, जब पहली बार वो साड़ी में गहनों से सची हुई थी, उसकी नजरे मुझे कुछ कह रही थी, उसका इशारा मैं समझ गया, उसके बस एक ही लुक ने मुझे खायल कर दिया, तब ही, तब ही मुझे उससे प्यार हो गया, फॉर्स टाइम, जि और उसने चुटकी बजाते ही मुझे बढ़ा दिया, एक बात तो कनफर्म है, उस धनराज और किशोर से अच्छा लड़का, तो मैं हूँ उसके लिए, येस, 100% मैं ही सही हूँ, इसलिए उसे मैं यहां ले आया, कविता को बेर ले आया है, और उसे रखा कहा है, तेरी गल् करता है, लेकिन वो तो तुझसे प्यार नहीं करती, खयाली गुलाब बनाना छोड़ते वाई, गनेश, मंदिर जाके आया हूँ, ये ले प्रशाद, अरे टिंगू, अगर हम किसी का अच्छा करेंगे, तो हमारा भी अच्छा ही होगा, आ भीकल होगा, मैंने बहुतों की ब तुम ये गाट क्यों बांद रहे हो, कल पूर्णिमा है ना दीदी, इसलिए गाट बांद रहा हूँ, ये यहां रिवाज है, इस पर जो गाट है वो भी तुम नहीं बांदी थी, हाँ, मैंने वो बांदी थी किशोर यहां आया था, तुमने बात क्यों से, कहां है वो, किशोर, किशोर, किशोर कहा है अब मुझे विश्वास हो गया है, कि वो नहीं आने वाला, उसे आना होता तो आप तक वो आ चुका होता इसा क्यों कह रही हो, उसके नहीं आने की कोई ना कोई वज़ाद जरूर होगी, लेकिन तुम हिम्मत मत हरो, वो एक ना एक दिन तुम्हें जरूर मिलेगा समझ गई, अब चलो यहां से तुम चलो मैं आ रहा हूँ रहा हूँ जो, बढूब तक विहाँ है भयाँ बभवान उन्हें मत खोई है, आप कि शूर की तड्याँ में बाइमान नहीं हो इसे प्यार करता आप यहें आप दो एचाएंग्ग में प्यांदी है आप यहें उन्यों पास्ण में यहां नहीं प्यांदू Babak और रहु हम झाल रράक रखम में है मैं और रहु है मैं आखाया यह जिए पुर रखे सिर्टानी जा रहु झाल यह झाल यह झाल यह जुट वो कर दो झाल च्क्ड रहु देने रहु तो अब टाल क्षेप लिया यहाँ झाल अवस्क राग, जा दिता अवस्क जी दो स्क्तुमिग जा जह एविए जाएए जाएए वार जा जाएए मुष्छेब दूए कि कि यह लंगुर यहां कैसे हैं हेलो कविता को अंदर ले जाऊ क्यों एक अफिस लड़की की फोटो दिखा रहा था ना कजांक क्या होता है तू जानता है ना बहुत रहे तु छुप कर रहे हैं मैं तो कविता को ढूंटने वे सड़कों पर भटक रहा था उस दिन अगर मैं टाइम पर पहुंचा हो था तो अज मेरी यहालत ना होती तुम दोनों के भीच आखिर हुआ किया था उस दिन उसने फोन किया था ही कविता हो यू तुम जल्दी से अकर मुझे यहां से ले जाओ प्लीज वाट इन लोगों ने मुझसे कहा कि सिर्फ सगाई है ताट वस नौट प्रॉब्लम लेकिन अब कह रहे हैं कि इख अफ्ते में मेरी शादी कर देंगे मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा है मैं आज ही कि इसे टेंपल में साड़े दस बजे दिवा का मोहरत है उससे पहले तुम मुझे यहां से ले जाओ कविता यह मुम्किन नहीं है कि शोर तुम मेरी बात समझ नहीं रहे हो मुझे कुछ नहीं सुना ओके आजाओ शादी करनी है ना कर लेंगे आजाओ कि हो कि है कि अधिए चल बाइक से उतर इधर आँ तेरे में अकल है कि नहीं उस लड़की को इंडिया से यहां बुला कर तो खुद अमेरिका चला गया यह कैसा प्यार है तेरा हेलो तुझसे बात कर रहा हूं और तू इस भगवान को देख रहा है मैंने बहुत गलत किया भाईया विदेश आकर काम करना मेरा एंबिशन था जिस दिन उसका पोन आया था उसी दिन मैंने जॉइन किया सेम टिम उसक्त मैं क्या करता लव और करियर में क्या चुनो इस तर करी गलती थी प्यार को मैंने मजाग समझा लेकिन वो तो सच मुच मेरे लिए यहां आ गई जरा यह पकड़ना भाईया यह देखिए देखिए ना त्रिशूल पर स्काफ यह मैंने कविता को दिया था फर्स्ट गिप यह मेरे लिए बांधा है अब देखना भाईया मैं उस पहले नारियल पानी भी थोड़ा कूल रहा है भाईया कविता मुझे मिल तो जाएगी न क्यों नहीं मिलेगी मैं हुना तरे साथ हेल्प करने के लिए इट्स बेरी सिंपल तुझे कविता चाहिए और कविता को प्यार चाहिए मिल जाएगी पसे कामकर कल से मेरे साथ रहे ह हम दोनों मिलकर ढूबने के थैंक यू भईया कोई गल नहीं एक अंजान हिंदुस्तानी को आप मदद कर रहे हैं यूर रियल इंडियन रियल इंडियन के तेवर अब तक तुने देखे कहा हैं डोट नोबरे यह ले बाइक चला है पैसे है नो चला पेट्रोल भरा देंगे मेरे लिए गिफ्ट पता है कभी ता रात भर ना मुझे बिल्कुल नहीं आई थोड़ा टेंशन में था वो क्या है ना तुम्हारे फ्यूचर के बारे में सोच रहा था उसका फ्यूचर या अपना जयता बोलमा चुपो जा कभीता सब्पोज अचानक समझ लो कि शोर तुम तुम्हारे सामने आ जाता है और तुम्हारे बैरों पर गिरकर तुमसे आया मेरी प्रायॉरिटी थे और तुम्हारी प्रायॉरिटी सिर्फ और सिर्फ काम है तुमने सिर्फ मुझे इग्नॉर नहीं किया है मेरे प्यार को भी इग्नॉर किया है एक्चुली मैं क्यों नहीं आया वो द द द रीजन इस देखो नहीं आने के तुम्हारे पास रीजन बहुत हैं लेकिन आते तो एक ही रीजन होता प्यार तुम्हें मेरा प्यार एक बार भी याद नहीं आया है हाँ समझ गया समझ गया लेकिन अगर वो किशोर सपोज वो कभी नहीं आया तो तुम क्या करोगी उस दिन पानी में कूटते ही मैंने उसे खो दिया था अब किशोर आये या ना आये मुझे कोई फर्ट नहीं पड़ता किशोर मेरे लिए जरूर आएगा ये भरोसा दिलाने वाले सिर्फ तुम थे लेकिन आज उस भरोसे को तुम खुद ही दोड़ने की कोशिश कर रहे हो ठीश ऐसा करने की वज़ा जान सकते हो देख रहा था वो भी मुझसे प्यार करती है इसका यकीन हो गया है मुझे और वो दिन तूर नहीं जब वो मुझसे अपने प्यार का इजहार करेगी और जिस दिन ये होगा उस दिन मेरी लाइफ सेट हो जाएगी तुन भाई आज तक गाउं में सिर्फ मैंने तेरी बात सुनी है अब यहां मेरी बाते तुझे सुननी मड़ेंगी ऐसे लुक ना दे अरे ओ गनेश आ गये हम विदेश दिन में रोश्णी होती है रात में अधेरा होता है यह मिल गया पिस्टल गंगा मिलकर बहुत खुशी हुई ना खुश मैं ना खुश हुआ कोड़ वर्ड मैंने दिया और इससे तुम शेकेंड कर रहे हो ओडर वेटर लाता है लेकिन बिलतो ओनर लेता है मैं यह समझदार चलो चलो फॉलो मी कमान आओ मेरे साथ जस्ट एमिनिट लगेज रह जाया अरे बेवकूफ इधर आ इधर ओ उस तरफ मैं सलीम भाई का राइट हैंड हो और यह टोपी मेरा लेफ्ट हैंड है गंगा तुम्हें पता है हम यहां किस काम से आये हैं तुम पैसो के बिलकुल चिंता मत करो वो दोनों किसी भी कीमत पर चाहिए जब आपने सलीम भाई को काम सौपा तो आपका काम हो गया समझो सब ल जरीये का डौन अपना सलीम भाई है वो कुछ भी करें उसे कोई भी सवाल नहीं करता अगर भूल से किसी ने सवाल कर लिया तो वो बच नहीं पार जैसे समुद्र में वेल मचली छोटी मचली को खाती है वैसे ही सलीम भाई अपने दुश्मनों को खा जाते हैं कर देते हैं मार, मार ना है अपन्टन को भूला देरगो, तू मार मेरको ए नैफ, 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 ए बहाई, एपको, एधर-एधर, जैफर-एधर मार ना मार अपन का मेमरी बोलता है तुने तू बार मेरे को मारने की कुशिश की हां तूनों बाहर लेकिन अपने को मार नहीं पाया हुआ इसके सामने कड़ा दिर्वियम बाहर हुआ बिल्कुल सही आदमी के पास आएं हम लोग अब हमें हमारी कविता मिल जाएगी मेरा प्लाइन काम्याब हुआ जीजा जी को फोन करके बता दो हाँ फोटो फोटो दे दू तुम लोगों को यह लड़की मंगता है यह कुछ और भी इसको भगाने वाला भी चाहिए दोनों मिल जाएंगे दोनों मिल जाएंगे यह बोल कर यह दोनों कहां जाए मेरी बात ध्यान से सुनो हमारे भाई दुबई जा रहे हैं उनको आने में एक हपता लगेगा तो इसलिए यह डील मैं करूंगा तुम जाकर वो खेल खेलो कौनसा कबड़ी कबड़ी खेलो हम दोनों तुझे कबड़ी प्लेयर नजर आ रहे हैं क्या इंडिया से हम जूनिय यह से कॉल था मुझे तीन दिन में जाना पड़ेगा इस काम मतलब तो छुट्टी पर है तेन दिन में तुझे नहीं मिली तो भी रोकेगा ना आप कैसी बात कर रहे हैं भाईया मेरा करियर है मैं यहां आया उसे ढूंडा अब वो नहीं मिली तो मैं कुछ नहीं का सब अब लागाएगी वो मुझसे इतना नाराज है लेकिन प्यार मुझसे ही करते रहेगी वो बस मेरे लिए ही बनी है मुझे माप ज़रूर करेगी कि अब तेरी क्या बख्वास करता है तू प्यार करता है तूस्से अरे तू तो भाग जया था बखोड़े कभी आशिक नहीं होते तू तो एक नपाना धोके बाद है तुछ परोसा करके कभी ता यहां आई थी उसका प्यार सच्छा है और ने नहीं बेरा मेरा प्यार आज मैं तुछे सारी सच्छा बताऊंगा और वो यह है कि कविता यहां आई हुई है और वो अभी तक तेरा इंतजार कर रही है और इस गनेश के पास यह तेरी कविता अरे से रुको ने तो सारा भंड़ फोड़ते गया फर्क बढ़ता है जो बोलना है बोलने दे सामने व इसे बोलना है यह बोल क्यों नहीं रहा है यह चुना चाहिए ना यार मैं सच्छा आशिक हूँ इसे मुझसे डर चाहिए तो तीन दिन क्यों रूके गारे टीन दिन क्या करेगा ये तो नहीं आता था respectfully अच्छा अध्यु से अच्छा मैं hou और उसके लिए कोई सही नहीं है विल्कुल सही है वादा करता हूँ सबसे सिर्फ मेरा ही प्यार जीतेगा अब हम दोनों के बीच कोई नहीं आ पाएं काने है यह सिर्फ करें है तुम्हारी तरह गल्फिन से आट नहीं कर रहे हैं किरेख लो तुम्हारी नहीं संधर सकते हो तुम्हार विब उट जा तुकी-पिके बदनाम हो चुका है भी हुँग बदनाम नहीं हो गइफ पर आगर बदनाम नहीं हूँगा है कि यह कौन है बेवडा है और कौन यह अर। गलत तो क्या है यह कौन है यह कॉली है। Because I am so emotional, I don't like masks, I love my friends, yeah, give me some respect. तू बेलकुल सभी वर पहुच पर पहुच जा रहा है, ताइम पास बान को रहा है, काम पे लोगो, चलो. Give me some respect, boy. रिस्पेक्ट जाहिए, यह ले जरा रिस्पेक्ट, अच्छा तू जरा सुन, वो केट्रिंग वाले को फोन करके फूर लाने को बोला है, तू जरा सुन, उसने मुझे सो रुपे दिये, क्यों? आप देंजरत है न, इसलिए, यू आ रोंग, I am so emotional, I love my friends. यह, तुम यहां कैसे? Thanks. Thanks? किसलिए? तुम अगर मेरी जिन्दगी में नहीं होते, तो शायद आद मैं जिन्दा भी नहीं होते. हलो, यह तुम किस खाय में खो गए? Happy birthday, Galeesh. Come. Happy birthday. यह तुम लोग अगले साल बोलना, थोड़ा late away. यह भाई, तुमने इस लड़की को कहीं देखा है क्या? यह भाई साब, इस लड़की को तुमने कहीं देखा है क्या? इस लड़की को तुमने कहीं देखा है क्या? परशुराम भाई, वो लड़की मुझे मिल गई है, और साथ में वो लड़का भी मिल गया है. मैंने दोनों को पकड़ के रखा है तुम जल्दी आ जाओ पिस्टल गंगा यह फोड़ो कहां से मिली तुझे कौन है कौन तु हमें के दून रहे हैं तु तु गया काम से तु जानता नहीं मैं कौन हूँ मैं सलीम भाई का राइट हैंड हूँ जब तेरा राइट हैंड तुल वह अई वह हैं झा झाप जाप! झाप जूप झाप जूँड़ जैब टूँ ौजड़ झाप बूँड़ पाप जजए्ड है काविता थोड़ा संभल कर रहना अकेले बहर मच जाना वो दोबरा तुम्हारे होते हुए मुझे कोई ले जा सकता है क्या ओना पूलि वह बुली तुम्हारे होते हुए मुझे काउन ले जा सकता है ओ रियली हाँ भाई रियली तुझे क्या बता हूं वैसी बाते करती है लगता है उसके दिल में भी कुछ है हाँ हाँ सारी रात वो यहां इस कंधे पर सर रखकर सुई पता है यह अहसासी कुछ और थ लिए पताने कहां से टपक पड़े तुम लोग एक बात बताओ वो पूरी रात मेरे साथ थी इसका मतलब मैं क्या समझो वो मुझे पसंद करती है बसंद करती है अंकल जे मेरे पयार की गाड़ी निकल चुकी है वो एक दिन मुझे जरूर करेगी एक बात बताओ पिताजी से मुझे कोई गिलेशिपे नहीं रहे उसकी वज़ा सिर्फ कविता है वो सब ठीक है सलीम भाई का क्या होगा उस लड़की के लिए उनसे दुश्मनी मुलेगा यह लेगा पंगा लेगा ताकत दिखाने के लिए नहीं प्यार की हिपासत करने के लिए लुझ नहीं प्रेगा नहीं लुझा नहीं वाइ आम मुलेगा यह उस keटोश्ट कर नाहीं कि मिनिट करने के लिए कि शोर पुलिस टेशिन लुझत वैज़ जिल्टिशन वर्हरं पागल तो नहीं ही कि लोग कविता को ठूंड रिया तु जांता है सलीम यह सलीम भाई कौन है अरे यार सलीम भाई को नहीं चलता मलेशिया की सेकंड गवर्मेंट है वो बड़ा माफिया है तु यहां पर कंप्रेन करेगा उसे पता चल जाएगा फिर हम दोनों गए समझ गया ना स्यादा सूच मत चल जदी सौरी बोलो और निकल वह मेरा दोस् पूट ले ना है तुम पागल हो गया हो जानते हो इनका फोटो कहां लगा है पुलिस स्टेशन में मोस्ट वॉंटेड की लिस्ट में है मतलब मलेशिया में क्राइम कर रहे हैं ना और आप उनका साथ दे रहे हैं यह सब मुझसे क्यों छुपाया बाद रसल यह कि इस आदम इनके बार में मुझे जानने की कोई खौईश नहीं है यह दो मेरी खुश्किसमत यह अंकल अच्छा पापा क्या सच में करिमनेल हैं अपना मुप बंद रख तु इनके बारे में कुछ नहीं जानता ये भी तुम लोगों की तरह कमाने के लिए मलेशे आयोए थे इनकी सबसे बड़े गलती ये थी कि ये हर किसी पर भरोसा करते थे और इसी भरोसे के बलभूते पर ये सलीम की जानकारी यहां के पुलिस के पास थी इसलिए सलीम भाई ने इनका इस्तिर्वान किया इनकी आंखों पर विश्वास की पट्टी पान कर सलीम भाई अपने काले धंदों को अंजाम दे तरह ये बात अगर मैं गणेश को बताऊंगा तो वो बिना सोचे समझे सलीम से पूरे बता तुमारे प्यार में वो कि शॉर काटा है ना मैंने उसे सलीम के आदमी के आवाले कर दिया तुमारा प्यार कामयाब हो जाए इसलिए मैंने उसकी आंगेना आला मैं फ्रेंज़े मुझे पक्का नहीं बता कवीदा मुसे प्यार करती है या नहीं उसने अव तक कि शॉर को सलीम के लोगों के हवाले कर दिया अरे यार कि शॉर को कुछ हुआ तो नहीं ना और अगर कवीदा को पता चलिया तो वो मुझसे नफ्रत करने लगीगी तुने तो पूरा खेली बिगाड़ दिया चला कि शॉर की तो वहां जाओ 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 यहां जो एंड़ा धर बाओ दया होstar जोआा कि दुष़ एंड़कत कि रहां और शाओ नाहां जाओ जाओ ऑफ दुष़ लाओ लाओ वे इस गगल? वे इस गगल either? वे चल कर दो वे हम एग इस को साहित अब एंद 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 कि छोड़ दे इसे कहा ना चोड़ कि बहुत ना मैं तरे वासुओं में कि वह भाई उठीगा ना कि चलो निक्ति आसे इसे लेकर जाना आसे चलो चंदी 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 हएंध और हो लग पर अजन तक झाम आरेच्टा ले जयन पर दाए वो इतनी बनमाशिया करता है भी क्या बता हूँ गणेश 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 सनो जिल्या गणेश गणेश अठो गणेश तुम्हें कुछ नहीं होगा गणेश कुछ नहीं होगा किसने किया यह हलो गणेश अब कैसे हो पर तुम्हें हुआ क्या था अरे क्या बता हूं जब से मुलेशी आया हूं कुछ ना कुछ गणबड चलिए लेकिन अब लगता है थोड़ा ठीक हूं गभी खंबे से टक्रा रहा हूं तो गभी तुम से टक्रा रहा हूं क्या करें पर मुझे ज्यादा दर्द नहीं हो रहा है पर मुझे माइड हुआ अच गरेश इसका आँसों बता है कि उचे पढ़ गए लड़ा ऊचेए है तू गुछ कहना चाहता तो फिक्र करती है तो उसे प्यार केते हैं कै लड़की तू यसे प्यार करती है फिर किश्जोर से नहीं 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 मैं अभी उनसे भिलाएं पुद्ध it कुछ नहीं सुनना मुझसे मुझां से वी अग्यार तुर कुस्स ठीक है प्रे crochet यहां पर और बाहर वो आया है मैं क्या बोल रहा हूं तुक सुन चले दर्वाए हमने सब सम्हाल लिया है तू परशान मत हो या अब कोई प्रॉब्लम नहीं है तू यहां की वा गया तेरा यहां थीक नहीं है कर दो कि आख गया तू प्रेंड के पास अब श्रीड वह इतना ख्लोश फ्रेंड है जब तुम जूश बना रहे थी तो उससे मिलने वह बाहर चलागया तू अमेरिका चला जा जा इसे चल्दी लेजा वरना मोलो किसे मार देंगे तूम सब जाओ यहां से मैं सम्हालोंगा वह जब तो शुरु से है वह उसके लिए सब कुछ है तूम तो बट बात में उसकी जिन्दगी में आई यू अर लेट तूम जो फो ठीक है लेकिन वह तूमसे जादा क्लोश है उस चलोश परेंगे तूमसे जाना चाओगी उसका नाम है क्रण को पास्परोंगा शारी किशोर कि यहां क्या कर रहे हो वह अंतर मेरा दिमाग चाट किया कि शोर गनेश प्रोस प्रेंज अरे नहीं नहीं वह तो मेरा दिल्ली से आया वह पुरान दोस्त है अच्छ चुप करो तुम लोग यहां पर क्या कर रहे हो और तुम्हें चोट लगी है न तो बाहर क्यों आए कोई बात नहीं चलो चलो यहां बेकार उसके लिए अपनी जान कियों को हुआ रहा है इससे भेतर है तू यहां से चला जा यह बिल्कुल सही कह रहा है मेरे दोस्त तुछ से बिछड़ते हुए मुझे बहुत दुख हुए हुए हुट से जाधा इसे हुँ रहा है कविता के मिलते ही मैं तुझे फोन कर दूगा ठीक है चला आजा यहां यह लोग फी जर्णी ब्रो कविता तुम्हारी है तो तुम्हें जरूर मिलेगी बात्स लॉफ सुनो ना सर अनाउस्मेंट हो गई चलो आजाओ पॉर्स टाइम मेरे सारे फ्रेंड्स अपना फर्द निभाने में लगे हुए है लगता है इस बार मेरा सच में कुछ भला होने वाला है भाया आगी है कि बोल भाई कोई बात नहीं कोई बात नहीं मैं ढूड़ने तो कविता को आया था लेकिन मुझे पर जान लुटाने वाला मुझे भाई मिल गया है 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 थाइंक यू बेरे माच कोई बात नहीं देट सब्सक्राइब है जलता हूं बहुत संब्सक्राइब पासपूर्ट तो साथ में रखा है ना हाँ है ना बहुत भाई या आप चाहें लाइट में कुछ भी करना मगर प्यार मत करना है भाई प्रॉब्लम सौल हो गई अब तो खुझे ना चल पार्टी कर दे इसको दर अंदर तो जाने दे वो क्या चल चलते एक्सकनिटर ते पहुंचने दे पहुंच गया अब चली यार ऊपर पहुंचने दे पहुंच गया अब चले गया फ्लाइट तो उड़ने दे अरे यार क्या हुआ तेरे को किसने मारा है वो लड़का हमारे आद्मियों को पहले भी मार चुका है उसकी फोटो मोबाइल में है सर जी इससे आपको बहुत खत्रा है तेरा नमबर इसके बाद है वेटा और कर काम चोरी है तो इस चिरकुट ने अपन के आद्मियों कमारा हां तुम लोगों को वो लड़की मिल जाएगी लेकिन उसके बाद मैं इससे यहां से जिन्दा नहीं जाने दूंगा क्या ना मेरे उसका करनेश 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 कि याद रहें उसे किसी भी हाल में पढ़ाना है मुझे पता है तुम कर सकता है हुआ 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 हलो करनेश यहां पागल फूल लेकर आया है मुझे बहुत डर लग रहा है तुम जल्दी आचाओ प्लीज मुझे पागल पूल रही है हुआ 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 उस पागल को भागा दिया अब दर्वाजा खुलो हुआ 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 है कॉट आजा वंदर तुम इतनी जल्दी कैसे आ गए आप बैठो तुम क्या लोगे हिमत मिलेगी हुआ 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 कैसे बोलू कुछ जरूरी बात है तो बोलो ना तुम इतनी नजदीक आ जाती हो तो बोलती बंद हो जाती है मुझे दुड़ा असा टाइम चाहिए हुआ टाइम लिलो हुआ बताना तु पड़ी गई बिना बता एक काम किसे होगा अरे यार मैं इतना डर क्यू रहा हूँ हुआ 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 इतना टाइम काफी होगा और तुम इतने टेंशन में क्यू हो हाँ क्या हुआ तुम कुछ कहना चाह रहे थे ना जो कहना है जल्दी कहो क्योंकि मुझे शॉपिंग करने जाना है गनेश कहीं वो पागल आदमी तुम तो नहीं थे ना फस गया हुआ ए गनेश तुशे समझ में नहीं आ रहा है क्या ऐसे घब रहेगा तो गुतिशे आई लव यू नहीं आई हेट यू बोलेगी इसलिए नो डायलोग अनली दिस बात बन रही है हवा का रुख बतल रहा है यहां तक प्यान की खुश हुआ रही है उसने अपने दिल के दर्माजे खोल दिये बस आई लव यू का बेल बजाना भाकी है यह सही कह रहा है तुम दुनों के बीच जो काटा था उसे निकाल भेका है आप कवी वेट्स गानी अच्छा, फुल फॉर्म, कवीता वेट्स गणीश ठीक है? कमाल का डेकोरेशन करेंगे तुम दाम से शादी करेंगे सब जगे फटाके होंगे और बहुत साथी तारू होगे और बहुत मसाएगा मलेशिया वाले तुमारी शादी देखते रह जाएंगे एक खास बात है फैनेंसर कुमार को बुलाना पड़ेगा मस्का पॉलिश करना पड़ेगा खर्चा वही तो संभालेगा लेट्स चार्ट शालीबरेशन ये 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 भाई क्या तो मेंदी लगने होगी है तुझे चड़ बात ने कोई बात नहीं मुझे भारी पड़ता है डुप्लिकेट माल लेकर आया है क्या बात है दोस्तों आजोई कर रहे हो तुम लोग ये अच्छी बात नहीं है तुम लोग ने मेरे साथ सही नहीं किया कांफिर्म इससा पता चल गया इसे लिए यह तॉपस आ क्या बात है भाइया Ben discuss some about मेरे लिए और मेरे प्यार के लिए अप जन देने को नहीं आए अलोगये तया लेकिन मैं क्या!」 अपने प्यार से दूर जा रहा था तुम यहां रहोगे तो सलीम तुम्हें मार देगा मौत के डर से भागने से तो अच्छा है मैं अपने प्यार के लिए जान देतू यह यह राइट प्यार करने वाले प्यार के लिए जान भी देते हैं तुम उन गुंडों को मेरा पता तुम नहीं बताया था ना फिर तुम य कि अब मुझे सब समझ में आ रहा है तुम सब दोगों ने मिलकर मुझे धोखा दिया है अब तुम्हे शख हो रहा है तुम्हें पता है कि कविता कहा है ए गनेश पता मेरी कविता कहा है कि अब और कि अब तुझे चांबना है कविता कहा है कि सबने मिलकर मुझे थोखा दिया है मैं अपनी कविता को ढूर पिका लूँगा है कि अब मिल गई कविता तेरी वज़े से वो यहां आई थी ना और तेरी वज़े से उसने सूसाइट कर लिया मैंने उसे बचाने की बहुत कोशी के लेकिन बचा नहीं पार अब क्या जूने यार प्यार में धोखा खाकर एक ल है वो लगी तेरे चक्कर में इंडिया से यहां तकाई थी लेकिन तुने धोका दिया इसलिए उसने खुदकुशी कर ली कहीं तू भी ऐसा ना कर ली इसलिए हम सब ने मिलकर यह प्लान बनाया तुम लोग निकलो 京 खुद कर दिया aja अचे मेरन कुछ गट किया क्या तूने मुझे निकल का है यह भी मैंने शहल्य लेकिन कभी तो आज हमारे प्लीज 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 टेरी मर्जी अटेकर डाइब परस्टाइम तेरी एक्टिंग मुझे पसंद आई अपने प्यार को बचाने के लिए उसके प्यार को इमार डाला जंग और मुभबत में सब जायस है शाबबाश I love my friends come on I'm celebrate करेंगे तू क्या लेगा अपे ऊपर क्या देख रहा है हमारा ज्यादे दे रुपना रिसका मेरे घर चलो जो शॉक प्रिट्मेंट दिया है न सुबह की फ्लाइट पकड़के निकल लेगा और कभी वापस नहीं आए श्राव अब हो एक एक शुर याउ एक शुर एक शुर एक शुरक्त प्रिश्यो निकिसर आके खोल किर जटे वो आउट प्रेंजर है टेंचन मतले मुझे बहुत बड़ी गुलती हो गई मुझे अंदजा भी नहीं था कि वो आउट प्रेंजर है ऐसा दोक्टर ने कहा तू परिशान मत हो चल गनेश पानी गनेश गनेश हॉस्पिटल वाले कह रहे हैं और पैसे परने पढ़ेंगे कुमार से मांगना ठीक नहीं है गनेश हमसोई रास्ता नहीं है कुमार को बोलाना ही पड़ेगा अगर तु चाहे तो मैं उससे बात करूँगा बात क्या है यार नंबर देना मुझे कुमार नम का कोई है ही नहीं वो सारे पैसे मेरे थे अगर तुम्हें सच बताता तो कोई मेहनत नहीं करता सबको कामचोरी आलस के दद पढ़ जाती कुमार मैं ही हूँ, यह सच है कविता, तुम्हारे मिलने के बाद मेरी जिंदगी बदल गई है मुझे अब कोई होश नहीं है तुम्हारे बिना कैसे जी पाऊँगा, मुझे खुद नहीं पता इसलिए आज एक बाद पूछ रहा हूँ, विल यो मैरी मी? अरे भाई, ऐसा क्यों किया? उससे जुदा होकर जीने का, अब कोई मतलब नहीं है अगर तुने सच्चा प्यार किया था तो फिर धोका क्यों लिया? पहले तेरा प्यार कहाँ चला गया था? अगर तू उससे प्यार करता है ठीक है, लेकिन तूने उससे पुछा कि वो अभी तुसे प्यार करती है? मैंने अपने प्यार को पाने के लिए छूट बोलने का फैसला किया और तुझे तेरा प्यार नहीं मिलेगा तो तुने सुसेट का फैसला किया तुम उससे भी बड़ा आशी कही है अब तुझे मैं एक सच बता हूँ कविता अभी भी सिंदा है वो मेरे पास है एंड यूर लेट वो मेरे दिल में रहती है मैंने उसे प्रपोस भी कर दिया है पर तू मेरे बीच में अब अगर तू वापस अमरीका चला जाता है तो यहाँ पर कोई दुखी नहीं रहेगा देखा जाया है तो कविता मुस्से ज्यादा अटैस्ट है एवरिधिंग इस फेर इंड लव एंड वार भाय प्यार में जूट बोलना गलत नहीं है और उसके लिए किसी को धोका देना भी गलत नहीं है है तो कविता मेरी है ऐसे क्या घुर रहा है हां मुझे मारना चाहता है मैं भी यहीं चाहता हूं कि अच्छा चल बता मैं क्या करूं अ करके आदो कर दो अच्छुली, मेरी लाइफ न... किशोर है, वो आ गया है, I swear... कम... अच्छुली, मेरी लाइफ न... अच्छुली, मेरी लाइफ न... प्राइश्चित... प्राइश्चित? वो क्यों भाई? उसने सच्छा प्यार तो किशोर से ही किया था, मैं तो ऐसी बीच में आया, अब मैंने दोनों को मिलवा दिया फिर, तू क्या करेगा? प्यार का मतलब हर बार जीतना नहीं होता, कभी कबार, हार का भी मज़ा चखना चाहिए अरे कविता तुम, कैसी हो? मुझे तुम्हें छोड़ कर कभी जाना ही नहीं चाहिए था, तुम्हारे साथ ही रहना चाहिए था सच बताओ तो, मैं एक नमबर का इडियाट हूँ, क्योंकि मैं तुम्हारे प्यार को समझ है नहीं पाया I'm sorry, Gavita I'm sorry मैं ये तो नहीं जानता कि तुम मुझसे अब भी प्यार करती होगी नहीं लेकिन अटलिस्ट कुछ तो कहो गालिया दो, खोसो मुझे तुम्हारी फिलिंग को समझ तो पाऊंगा मैं उस दिन मैंने सोचा लव या करियर तो मैंने अपने करियर को चुना और जब कवी था, तुम्हेरे बगहर जीने के बात आई तो मैंने जिंदीगी के जग़ा मत को चुन लिया लेकिन अब तैक कर लिया है, जिंदीगी भर तुम्हारा साथ में बाऊंगा खुशी-खुशी साथ रहेंगे क्या हुआ, कुछ कहोगी नहीं तो फिर हम लोग तुरंट शादी कर लेते हैं दोनों यूएस चले जाएंगे हमारे बिच कोई नहीं आएका, कोई भी नहीं आएका, ओके किशोर, क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछू क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछू गनेशकार लगता है गनेश को भी उसके बाप के पास पहुचाना पड़ेगा यह तुम क्या कह रहा हो, तुमने, तुमने मेरे दोस्त को मार दिया मामा जी पेकरमत कीजी, आपको कुछ नहीं होगा गनेश अंकल, अंकल, क्या हो इन है वो सलीम गुंटा है न, वो अपके आपियों के साथा था, उसी ने यह सब लिया गनेश, अंकल का कुछ नहीं होना चाहिए पेटा तेरे पिताजी तुससे बहुत गया रहा है अब पापा की बात छोड़ी चुपचा पेरी बात सुनू तेरे पिताजी गुनेगार नहीं थे बनके असमे गुनेगार तो वो सलीम भाई है जिससे तेरे पिताजी ने करदा दिया था अब भाई थोड़ी और मोहलत तो भाई मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा भाई प्लीज ये सब तुम मुझे क्यों सुना रहे बे तेरी बातों से मुझे कोई ना देना ना वड़ाई झार झार प्लीज भाई वह झार गुर्स ऐसे रेदकर लगार्ञ 내일 गुर्साराई गद्फ कारड़ों से कर दो! खाँ!!! करौ दोर करों जोगल करौ खोर करों ad कर रण कर दोर को आट हमचुर आ कर दोर कर दो करदो कर दो कर दो कर ऐस इंज कर दो झाल झाल कई लुटे को दूख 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 भायाओ . . . . . . . . कि अवाँ, कि अवाँ, कि अवाँ! कि अवाँ, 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 कि की दूट दूट अब आप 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 किए अब आप अब अब कर दो अब ए एसे मूँ के उलटका रखा है खुशी का दिन है तो खुशी से काम कर चल फूल ले किया सब त्यार है ने पंडीजी मुरत में ज्यादा टाइम नहीं है ए टिंगो इधर आ ए जल्दी से जा और मेरे लिए एक मस्त कुर्ता ले किया हां गनेश कविता के शादी किशोर से नहीं होनी चाहिए तुझसे होनी चाहिए ए मुझे अच्छे से पता है मुझे क्या करना है चल अपना काम कर चल जा वो माना कि नहीं उसे मैंने बहुत समझाया लेकिन वो नहीं माना तुझ जाया गया नहीं गर्ट है सपना कितनी देर होगी और यह क्या पनकराई हो आजिए तुम्हारी शादी है साड़े-दस बजे का मुहुर्त है थर्स्डे क्यों से तुम्हारा फेवरेट डे देखो जैसा तुम चाहती थी वैसा ही हो रहा है कि शूर से तुम्हारी शादी हो रही है भाईया आप तो बहुत बड़े सेल्फिश निकले क्या सेल्फिश आपके सेल्फिश होने के कारण ही आज कविता से मेरी शादी हो रही है लेकिन भाईया कविता अब मुझसे प्यार नहीं करती किशोर क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछू हाँ पूछो न तुमने मुझे जिन्दगी के उस मोड पर लाकर खड़ा कर दिया है जा मुझे नहीं पता कि मैं क्या करूँ गोनो मुझे यहां अकेले आप गश्योर चाने वाला एक क्योर था और वहीं किशोर आज पर अपनी जान छड़कता है अब मैं किस पर विश्वास कर इस्क शूर के करो कविता मैं पूरी तरह बदल गया हूं मैं भी प्ली तरह बदल गए हूं कि यहूर कि मैंने कविता को हमेशा हमेशा के लिए खो दिया लेकिन एक बात मैं मानता हूं मुझमें सिर्फ प्यार के लिए जान देने के हिम्मत है लेकिन जंदेगी भर उस प्यार के हिफाज़त करने के हिम्मत सिर्फ आप में है भाईया कविता हमेशा खुश रहे इसलिए आपका उ यूर राइट कविता मेरे लिए सही है 100% सही है लेकिन कविता के लिए आप 100% सही हो यास आई लॉब दिस फ्रेंड आप कविता से शादी करेंगे बुलिए अरे इतना क्या सोच रहे हो भाईया बोलो ना कोई फाइदा नहीं चुपरने से बोल दे विए बोलो गनेश तुमने लेटर में लिखा था कि तुम मेरे बिना जी नहीं सकते और अपकर मैं तुम से कहूं कि मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकती तो बाइया बाइया कुछ लोग हत्यार लेकर आ रहे हैं भाइया हमें बच्चा लीजी भront मैं हैं बाइया बाइया को से वह चेंड लेकर CHRISLICH